नमस्कार विद्यार्थियों, मैं रतन जागावत, व्याख्याता हिंदी, Krishna Vidya Mandir senior secondary school Sikar. विद्यार्थियों, जैसो जैसा आपको विदित है, अपना पेपर हुआ है ट्वेल्थ क्लास का STSE का 2021 का, और उसमें जो 40 प्रश्न हैं वो अपनी हिंदी से संबंधित हैं, कुछ ग्यारहवीं बारहवीं की पाठ्य पुस्तक से संबंधित भी हैं और कुछ व्याकरण से भी संबंधित है। तो अपन आज इस वीडियो के माध्यम से उन सारे प्रश्नों को हल करेंगे। पहले प्रश्न से अपन शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है देखो अपना, निम्नलिखित वर्गों में ऊष्म व्यंजन है। अपन ने व्यंजन पढ़े थे तीन प्रकार के, स्पर्श व्यंजन, अंतःस्थ व्यंजन और ऊष्म व्यंजन। तो कैसे लेकर मैं तक तो स्पर्श व्यंजन हो जाता है, ये रे लव ये अंतस्थ व्यंजन हो जाते हैं, और स स स है ये हो जाते हैं ऊष्म व्यंजन। तो इसमें देखो है, ये जो दो नंबर विकल्प है ये इसका सही उत्तर है, ये है ऊष्म व्यंजन। पहले प्रश्न का उत्तर क्या हुआ अपने, दो नंबर का विकल्प है, है ऊष्म व्यंजन है, जिसकी परिभाषा होती है उच्चारण करते समय हवा अपने कंठों में घर्षण करती है और फिर गर्म होकर के और बाहर निकलती है। स को बोलते हैं अपन स, उसी प्रकार से है, ये भी कंठों में से होकर के, तो है जो व्यंजन है वो ऊष्म व्यंजनों की श्रेणी में आता है। पहले प्रश्न का उत्तर देखा, दूसरा प्रश्न देखते हैं अपन। ट एवं री वर्णों का उच्चारण स्थान है, कहां कहां से उच्चारण होता है। अपने हर वर्ण का उच्चारण के आधार पर उनका विभाजन किया था। क वर्ग है कंठे व्यंजन है, च वर्ग है वो तालव्य व्यंजन है, ट वर्ग है मूर्धन्य व्यंजन है, त वर्ग है दंत्य व्यंजन है, प वर्ग है ओष्ठ्य व्यंजन है। तो इनमें से कौन सा है देखो अपने ट एवं री वर्णों का उच्चारण स्थान है। तो ट वर्ग है और री है, इनका उत्तर होगा मूर्धा से। मूर्धा का मतलब होता है जबाड़े, यहां से मूर्धा से दाढ़ होती है अपनी, वहां से इसका उच्चारण होता है टैका और री का। तो दूसरे प्रश्न का जो सही उत्तर है वो होगा तीन नंबर का विकल्प मूर्धा। अब देखते हैं आगे का प्रश्न। निम्नलिखित शब्दों में तत्सम शब्द है। उत्पत्ति के आधार पर अपन ने शब्द पढ़े, तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशी। तो तत्सम ये शब्द जो संस्कृत के वैसे के वैसे हिंदी में प्रयुक्त हो जाते हैं वह तत्सम शब्द कहलाते हैं। पहला है साखी, साखी तो तद्भव शब्द है, साक्षी का। थल ये भी तद्भव शब्द है। नेह स्नेह का तद्भव शब्द है। और स्पर्श जो शब्द है वो यहां पर तत्सम है, स्पर्श तत्सम शब्द है। तो तीसरा जो अपना प्रश्न है इसका उत्तर होगा चौथा विकल्प स्पर्श तत्सम शब्द है। आगे का प्रश्न देखें।
निम्नलिखित संज्ञाओं में जातिवाचक संज्ञा है। तीन प्रकार की, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक। तो जातिवाचक शब्द मित्रता भाववाचक हो गया, पूरब ये भी नहीं है, पशु ये यहाँ जातिवाचक है, बचपन है वो भाववाचक हो गया। तो पशु जो शब्द है वो जातिवाचक संज्ञा आ जाती है, इसमें सारे पशु आ जाते हैं। फिर उन पशु में अलग अलग वर्गीकरण होता है तो वो जातिवाचक व्यक्तिवाचक बन जाता है। तो अपने चौथे प्रश्न का उत्तर है जातिवाचक संज्ञा है पशु। नेक्स्ट पांचवा प्रश्न है, निश्चयवाचक सर्वनाम का उदाहरण है। सर्वनाम के प्रकारों में अपन देखा था अनिश्चयवाचक और निश्चयवाचक, जिसमें निश्चितता का बोध होता है। वे सर्वनाम शब्द जिनमें निश्चितता का बोध होता है निश्चयवाचक सर्वनाम शब्द कहलाते हैं। तो देखो यह कुछ अनिश्चय है, उसकी नहीं अपना यह शब्द है, इसमें यह शब्द है वो यहाँ पर निश्चयवाचक सर्वनाम है जो निश्चितता का बोध कर रहा है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित विशेषणों में से व्यक्तिवाचक विशेषण का उदाहरण है। व्यक्तिवाचक विशेषण का तीन मीटर ये तो माप हो गई, सब ये अनिश्चित संख्या हो गई, बीकानेरी ये व्यक्तिवाचक विशेषण है, यहाँ पर बीकानेरी व्यक्तिवाचक विशेषण है। मीठाम ये भी व्यक्तिवाचक नहीं है। तो छठवें प्रश्न का जो सही उत्तर है वो तीसरा विकल्प है बीकानेरी। बीकानेरी व्यक्तिवाचक विशेषण है। नेक्स्ट, निम्नलिखित वाक्यों में से किस में रीतिवाचक अव्यय का प्रयोग हुआ है? अविकारी जो शब्द होते हैं, क्रिया विशेषण होते हैं, <coughs> रीति बताने वाले अविकारी शब्द तो कौन सा है? वह अधिक परिश्रम करता है, नहीं है। तुम बहुत धीरे धीरे चलते हो, ये चलने की रीति को इंगित कर रहा है। तुम बहुत धीरे धीरे चल रहे हो, ये जो धीरे चलना है इसकी गति धीरे धीरे रीति तरीका बताया जा रहा है, अतः यहां पर रीतिवाचक अव्यय का प्रयोग हुआ है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित पुल्लिंग शब्दों में किसमें नी प्रत्यय लगाकर स्त्रीलिंग रूप बनाया गया है? प्रत्यय का मतलब वे शब्दांश जो किसी शब्द के अंत में जुड़कर उसके रूप, आकार और उसके अर्थ में परिवर्तन पैदा कर देते हैं, वो प्रत्यय कहलाते हैं। तो इसमें देखो मोरनी, ये पहला ही है इसका उत्तर। ठकुराइन इसमें आइन है, इसमें इन है, इसमें इन है, क्यों ना? तो मोरनी जो शब्द है इसमें नी प्रत्यय लगने से शब्द स्त्रीलिंग बन गया, मोर का मोरनी हो गया। तो इसमें पहला जो एक नंबर विकल्प है वो सही उत्तर है। आगे वाला प्रश्न, निम्नलिखित वाक्यों में करण कारक का प्रयोग हुआ है। कर्ता ने कर्म को करण से साधन के रूप में देखो। विजय शाला से घर आया तो अपादान है इसमें। वह पत्र लिखता है, कर्ता कारक हो गया इसमें। राजा ने गरीबों को कंबल दिए, राजा के द्वारा कंबल बांटे गए। यह वह स्वभाव से ही कंजूस है, वह स्वभाव से ही कंजूस है। इसमें जो करण कारक है वो इसमें प्रकट हो रहा है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा तीन नंबर का विकल्प, वह स्वभाव से ही कंजूस है। नेक्स्ट प्रश्न, मोहन परीक्षा देता होगा वाक्य में काल का प्रकार है। सामान्य भविष्य काल नहीं है, संभाव्य भविष्य को सामान्य भूतकाल, अपूर्ण भूतकाल, संभाव्य वर्तमान काल, ये होगा ना इसमें संभाव्य वर्तमान काल। संभावना व्यक्त की जा रही कि वह मोहन परीक्षा देता होगा, वर्तमान काल है और संभाव्य वर्तमान काल इसमें प्रकट हो रहा है। दसवें प्रश्न का जो उत्तर है वो विकल्प दो नंबर है जो सही है। आगे देखो, ग्यारहवां प्रश्न है, सर्वप्रिय सामासिक पद में समास है। सर्वप्रिय सबको प्रिय, अव्ययीभाव समास, द्विगु समास, तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, सबको प्रिय। तो इसमें कारक की विभक्ति का लोप हो रहा है, कारक की विभक्ति का लोप होता है, वो समास कौन सा हो जाता है? तत्पुरुष समास हो जाता है, कर्ता तत्पुरुष, सबको प्रिय होने वाला। तो ग्यारहवें प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प नंबर तीन, तत्पुरुष समास। नेक्स्ट देखते हैं, इस समास में दोनों पद समान रूप से प्रधान होते हैं, इसके दोनों पद योजक चिन्ह द्वारा जुड़े होते हैं, वह है दोनों पद प्रधान होते हैं और ऐसा द्वंद्व समास में होता है, समझ गए। और बीच में योजक चिन्ह ये डैश का प्रयोग किया जाता, माता पिता, दाल रोटी, गरीब अमीर, दिन रात आदि। तो देखो इस समास में दोनों पद समान रूप से प्रधान होते हैं, इसके दोनों पद योजक चिन्ह द्वारा जुड़े होते हैं, वह है द्वंद्व समास। इसका पहला ही उत्तर आ गया, एक नंबर विकल्प इसका सही उत्तर है। नेक्स्ट देखते हैं, वन गमन सामासिक पद का सही समास विग्रह है। वन गमन, वन को गमन, पहला ही सही है इसमें, वन को गमन, आकी बाकी तीन गलत है तो सम, तत्पुरुष समास हो गए, वन को गमन, वन को जाने वाला। चौदह नंबर का प्रश्न देखते हैं अब। उच्छ्वास शब्द में उपसर्ग है, उच्छ्वास इसमें है उत, उत धन श्वास, उत प्लस श्वास। हालांकि ये जो उपसर्ग है इसमें उत पूरा आता है, ये उपसर्ग में हलंत नहीं लगता है, संधि होती है उस समय तो अपन इसमें हो जाता है, लेकिन उपसर्ग इसमें पूरा पूरा आता है, हलंत नहीं लगता है इसमें। नेक्स्ट देखो, राघव शब्द में प्रत्यय है, इसमें अ प्रत्यय है, रघु ए, रघु में ए शब्द जुड़ा हुआ है तो राघव शब्द में अ प्रत्यय है। नेक्स्ट, हंस का सही पर्याय है, वज्रांग नहीं है, चक्रपाणी नहीं है, मातंग नहीं, चक्रांग। हंस का यह है चक्रांग, चक्र अंग, अंगों पर जिनके पंखों के ऊपर चक्र की तरह दिखाई देते, तो चक्रांग हंस का पर्यायवाची शब्द होता है। एक नंबर का जो विकल्प है वो इसमें सही है बालकों। नेक्स्ट, कौन सा शब्द समूह है एक ही शब्द का पर्याय है? देखो इसमें थोड़ा अपने को देखना है, केसरी, भारती, कटक ये शब्द अलग आ गया, उदधि, पयोधि, कटक फिर से अलग आ गया, द्विरद, द्वीप और नाग ये तीनों एक हैं इसमें, और ये तीनों किसके हैं? हाथी के पर्यायवाची हैं। तीनों का मतलब हाथी से नाग हाथी भी होता है, द्विरद भी और द्वीप भी होता है। तो ये जो प्रश्न है शब्द समूह एक ही शब्द का पर्याय है, ये द्विरद, द्वीप और नाग। दो नंबर का विकल्प इस प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट देखते हैं, क्षर शब्द का सही विलोम शब्द है, विक्षर नहीं है, निरक्षर नहीं है, चक्षुर नहीं है, अक्षर होगा इसका। क्षर का विलोम होता है अक्षर। नेक्स्ट, आदि आदि श्रुति सम भिन्नार्थक का सही अर्थ होगा। श्रुति सम भिन्नार्थक शब्द होते हैं बालकों, वे शब्द जो उच्चारण में एक से लगते हैं या लिखने में एक से दिखाई देते हैं, लेकिन उनका अर्थ भिन्न भिन्न होता है। इनको समोच्चरित भिन्नार्थक शब्द भी या श्रुति सम श्रुति सम भिन्नार्थक शब्द के नाम से जाना जाता है। तो देखो आदि और आधि, आदि का मतलब होता है प्रारंभ का काल और आधि का मतलब होता है मानसिक पीड़ा। तो इसमें हो गया प्रारंभिक और मानसिक कष्ट, ये एक नंबर का ही इसमें सही हो गया, प्रारंभिक और मानसिक कष्ट, आदि और आदि। नेक्स्ट, अनिरुद्ध शब्द के लिए सही वाक्य है। वन वर्ड होते हैं जो वाक्यांश के लिए एक शब्द वो है जिसे भेदा न जा सके, जिसे रोका न जा सके, अवरुद्ध मार्ग माना जिसे कम ज्ञान हो, अनिरुद्ध जिसको रोका न जा सके, अनिरुद्ध जिसमें बाधा उत्पन्न न की जा सके, जिसे रोका न जा सके। तीसरा उत्तर सही है इसका भी इसी प्रश्न। आगे का देखते हैं, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है, अधीन गलत है, जुलूस आदि का ये गलत है, ये कुटुंब शब्द सही है इसमें, ये अधीन होता है, वो जू छोटा जू और होता है उसमें, और वो होता है आजीवी, वी छोटी और का होता है, तो ये तीन शब्द गलत हैं। कुटुंब शब्द यहाँ पर वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है। 21वें प्रश्न का जो उत्तर है वो सही विकल्प है 2 नंबर कुटुंब। नेक्स्ट, निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध वाक्य है स प्रमाण सहित, ये तो ये दो इसमें दोबारा वर्णन हो गया। वह सचिवालय कार्यालय, ये भी दोबारा आ गया, गलत है। वह प्रातःकाल के समय, तो प्रातःकाल का मतलब ही समय आ गया। ये ईमानदार व्यक्ति है, ये यहाँ पर सही है, वाक्य में शुद्ध वाक्य है, ये ईमानदार व्यक्ति है। बाकी ये जो तीनों वाक्य हैं इनमें कोई न कोई अशुद्धि प्रकट हो रही है। नेक्स्ट देखते हैं, तेईस नंबर का प्रश्न है, भीतर ही भीतर दुखी होना अर्थ को प्रकट करने वाला मुहावरा है। आठ आठ आंसू गिराना नहीं है, आंख का कांटा होना नहीं है, आंसू पीकर रह जाना, आंसू आंसू पीकर रह जाना, ये जो 2 नंबर का विकल्प है ये इसका सही। आंसू पीकर रह जाना, इसका मतलब भीतर ही भीत भीतर दुख को महसूस करना या दुखी होना। नेक्स्ट, कंगाली में आटा गीला लोकोक्ति का सही अर्थ है। कंगाली हो और फिर आटा गीला और हो जाए, जितना हो वो भी मान लो ज्यादा पानी में हो जाए तो समस्या हो जाती है, संकट में और संकट, बुरे काम का परिणाम बुरा, गलत, अपने काम से मतलब रखना सही नहीं है, बिल्कुल निरीक्षण भी सही नहीं है। संकट पर संकट आना, पहले से परेशानी चल रही हो और फिर आगे दूसरी परेशानी और पैदा हो जाए तो वहां पर कंगाली में आटा गीला होना मुहावरा चरितार्थ हो जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, वाच्य कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के। कई जगह आपको दो प्रकार के मिलेंगे, लेकिन अपन जो बोर्ड के द्वारा जो व्याकरण अपनी दी गई है उसमें कृतवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य, तीन प्रकार के वाच्य उसमें बताए गए हैं। कई व्याकरण है जिसमें आपको दो प्रकार के वाच्य भी मिल सकते हैं, लेकिन बोर्ड ने जो अधिकृत पुस्तक अपनी दे रखी है, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने व्याकरण की, हिंदी की, उसमें तीन वाच्य दिए गए हैं। तो वाच्य कितने प्रकार के, इसका सही उत्तर होगा दो नंबर विकल्प, तीन प्रकार के। आगे देखते हैं, हाय अब मैं क्या करूं, वाक्य में रेखांकित विराम चिन्ह है, विस्मयादिबोधक चिन्ह है, विस्मय सूचक चिन्ह है, दो नंबर विकल्प है। हाय अब मैं क्या करूं, दुख, पीड़ा, शोक, हर्ष, इनकी अतिरेक स्थिति का जो वर्णन किया जाता है और उसके लिए जिस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है वो विस्मयादिबोधक चिन्ह कहलाता है। तो हाय अब मैं क्या करूं, ये जो चिन्ह लगा है वो है विस्मय सूचक चिन्ह। आगे का प्रश्न देखते हैं, जब किसी कथन को ज्यों का त्यों उद्धृत किया जाता है तो उस कथन के दोनों ओर इसका प्रयोग किया जाता है। दोनों ओर जिसका प्रयोग किया जाता है इस विराम चिन्ह को कहते हैं उद्धरण चिन्ह या उपविराम। ये अपन किसी बात को लिखते हैं ना, किसी मान लो कवि का नाम है, उपनाम है, किसी कथन है किसी का ऐसे कैसे, तो वहां पर इन्वर्टेड कोमा, उद्धरण या अवतरण चिन्ह या उपविराम उसके नाम से जाना जाता है। आगे वाला देखो, चयन शब्द का सही संधि विच्छेद है चे धन अन। तीन नंबर का विकल्प इसका, चे प्लस अन बराबर चयन, सही उत्तर है। नेक्स्ट, उत धन श्रृंखल संधि विच्छेद का संधि शब्द होगा उत्श्रृंखल। ये भी गलत, ये भी गलती, ये एक नंबर सही है इसका बाल को। उत्श्रृंखल, उत धन श्रृंखल संधि विच्छेद होगा उत्श्रृंखल। आगे का देखते हैं, व्यायाम शब्द में संधि का प्रकार है वी प्लस आयाम, वी प्लस आयाम। और संधि कौन सी होगी इसमें? यण संधि। य र ल व इन अक्षरों को यण बोला जाता है। तो संधि में जब इनका निर्माण होता है तो इनको यण संधि कहा जाता है। वी प्लस आयाम बराबर व्यायाम, अर्थात इसमें यण संधि है। आगे देखो, निर्मम शब्द का सही अर्थ है, मम का मतलब होता है ममता, निर्मम जो ममता से रहित हो, तो वह जिसे बाहर निकाल दिया गया हो, वह जो नाशवान ये नहीं है, जो ममता से रहित हो, बिना ममता के हो, उसका, उसको क्या कहा जाता है? निर्मम। दूसरा विकल्प जो इस प्रश्न का है वो सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखते हैं, जिस वाक्य में किसी काम या बात का होना पाया जाता है उस वाक्य को कहते हैं विधानवाचक कहते हैं उसको। यूनिवर्सल ट्रूथ होता है ना कि ऐसा होता है, तो इसको कहा जाता है विधानवाचक वाक्य। बत्तीसवें का जो एक नंबर विकल्प है वो सही विकल्प है। तैतीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित वाक्यों में से किस वाक्य में सर्वनाम संबंधी अशुद्धि है? सर्वनाम जो संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होते हैं। तो देखो, पांच बजने को दस मिनट है, सही नहीं है। वास्तव में तुम चतुर, सही नहीं है। अब आप पढ़ो, अशुद्धि पूछ रहा है, उल्टा है ना प्रश्न कि गलत कहां है, क्यों ना? तो हम हमारी कक्षा में गए, इसमें हम अपनी कक्षा में गए, ऐसे होना चाहिए था ये, हम अपनी कक्षा में गए।
एक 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 ही तो जाता है, तो हम अपनी कक्षा में गए। तैतीसवां का चार नंबर का विकल्प सही है। आगे वाला देखो, तीन बेर खाती थी वे तीन बेर खाती है, तीन बेर खाती थी वे तीन बेर खाती। उपयुक्त काव्य पंक्ति में निहित अलंकार है, तो यमक अलंकार है। और यमक अलंकार की परिभाषा होती है जब कोई शब्द बार बार आए और हर बार उसका अर्थ भिन्न प्रकट हो, भिन्न अर्थ प्रकट हो, तो वहां पर यमक अलंकार होता है। तो ये तीन बेर खाती थी वे तीन बेर खाती हैं, विजन डुलाती थी वे विजन डुलाती हैं, नगन जड़ाती थी वे नगन जड़ाती हैं, ऊंचे घोर मंदिर के अंदर रहन वाली ऊंचे घोर मंदिर के अंदर रहाती हैं। इन पूरे इसमें जो अलंकार है वो यमक अलंकार है। आगे का प्रश्न देखते हैं। जब काव्य में प्रयुक्त किसी शब्द के प्रसंगानुसार एक से अधिक अर्थ हो वहां अलंकार होता है। श्लेष, श्लेष का शाब्दिक अर्थ होता है चिपकना, कि शब्द एक बार प्रयुक्त हो रहा है लेकिन उसका बार बार दूसरे शब्दों से अलग अर्थ प्रकट होता है। पानी गए न उबरे मोती मानस चून, पानी गए न उबरे मोती मानुष चून। इसमें पानी शब्द के तीन अर्थ हैं। मोती के लिए पानी का मतलब चमक, मनुष्य के लिए इज्जत और चून के लिए जल। शब्द एक है लेकिन अलग अलग शब्दों के साथ अलग अलग अर्थ प्रकट कर रहा है, तो यहां पर यमक अलंकार होता है। यमक का शाब्दिक अर्थ होता है चिपकना, अलग से अर्थ प्रकट होना। भिन्न अर्थ को प्रकट करने वाला शब्द है। देखो ये सारे कोविद का मतलब भी विद्वान, प्राज्ञ का मतलब बुद्धि वाला, पंडित मानी, ये जो सर्वरी शब्द है ये यहां अलग अर्थ दे रहा है। इन तीनों के अर्थ हैं वो किसी न किसी प्रकार से मिलते जुलते हैं, लेकिन ये शब्द अलग से है। सर्वरी का मतलब सर्प का पर्यायवाची भी होता है, जो कि उपरोक्त में नहीं है। तो छत्तीसवें का जो उत्तर है वो तीन नंबर विकल्प है, सर्वरी। निम्नलिखित काव्य पंक्तियों में किस में किसमें रूपक अलंकार है? कुमोदिनी मानस मोदिनी उत्प्रेक्षा है। पूर्णेन्दु सा मुख खिल गया, इसमें उपमा अलंकार हो गया। तरणी तनुजा इसमें अनुप्रास हो गया। चरण सरोज पखारन लागा, केवल प्रसंग में है ना कि भगवान राम के कमल के समान सुंदर चरणों को जो केवट है वो धोने लगा, तो चरण रूपी कमल, कमल रूपी चरणों को धोने लगा, अतः यहाँ पर रूपक अलंकार है, चरण सरोज पखारन लागा।
आगे वाला प्रश्न देखते हैं। कृतवाचक प्रत्यय का उदाहरण है। कर्तावाचक देखो, कुम्हार, ईर्ष्यालु, सेठानी, पालनहार है इसमें, पालनहार जिसमें कर्ता कृतवाच्य प्रकट हो रहा है। आगे वाला देखो, निम्नलिखित शब्दों में प्रत्यय रहित शब्द है जिसमें प्रत्यय नहीं है, वो शब्द है ताजगी, प्रत्यय है, रंगीला में है। ये निर्मल शब्द होना चाहिए इसमें, निर्मल, निर उपसर्ग है, प्रत्यय नहीं है, मलमूल शब्द है। तो उनचालीसवें का जो सही उत्तर है वो होगा चार नंबर का विकल्प निर्मल। नेक्स्ट प्रश्न, नमक का दारोगा पाठ की विधा है, कहानी है ये, गद्य की कहानी विधा है जिसमें नमक का दारोगा पाठ है रचा हुआ है। मुंशी प्रेमचंद की ये बहुत ही शानदार कहानी है जिसमें एक किस प्रकार से ईमानदारी का पालन करने के लिए जो कहानी का नायक है वो कितना परेशान होता है और अंत में ईमानदारी की, सत्य की जीत होती है और असत्य परास्त हो जाता। पंडित अलोपीदीन के और बंशीधर के माध्यम से कवि लेखक ने मुंशी प्रेमचंद ने इस बात को समझाया है। तो विद्यार्थियों ये थे 40 प्रश्न जो 2021 के STSE के एग्जाम में अपने आए थे। अपन ने इनका सॉल्यूशन किया है और मैं आशा करता हूं कि आप सबका ये जो पेपर है वो बहुत ही अच्छा हुआ होगा।
Hello dear students, how are you? Myself Nishant Agarwal, lecture English in KVM school Sikar आपका वेलकम करता हूं। तो प्यारे बच्चों, you know twelfth class का अपना STSE का जो पेपर लगा है उसमें इंग्लिश का पेपर आपका हुआ है और अच्छे से हुआ होगा, आई होप सो। तो आज अपन इस पेपर का सॉल्यूशन करने जा रहे हैं और लगभग लगभग जो क्वेश्चंस हैं उनको ध्यान से पढ़ेंगे भी क्या है क्या नहीं, क्या पूछ रहा था। और बाकी ओवरऑल अगर मैंने पूरे पेपर को देखा तो मॉडरेट पेपर था और काफ़ी सारे ऐसे क्वेश्चंस भी थे जो डायरेक्ट सीनियर क्लास की बुक से उठाए गए, सेंटेंस उठाए गए। अगर थोड़ा बहुत भी अगर गो थ्रू किया हो ट्वेल्थ क्लास की बुक को तो आसानी से क्वेश्चंस को सॉल्व किया जा सकता था। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, फिल इन द ब्लैंक का है ये कि in the nineteenth century Charles Dickens the English novelist wrote excitedly of a stage and coach pulled along by a team. किसकी टीम? तो यहां पर इसने बोला कि क्या प्रीपोजिशन आएगा, तो टीम किसकी होती है? घोड़ों की। तो इसका मतलब अगर हम बात करें तो ऑफ क्या आएगा इसमें? Team of horses that could cover more than 20 miles. तो आगे अपन जाएंगे इसके लिए आगे क्वेश्चन पे, ठीक है, कि आगे ऑप्शन में हमें क्या दे रखा है।
तो more than 20 miles an hour, तो एक घोड़ों की टीम को वो क्या करते थे, उसके कोच थे, और लगभग 20 मील फ्रॉम एन आवर, ठीक है, कि कुड कवर वो कर सकते थे कि एक घंटे के अंदर 20 मील को भी क्या कर सकते थे, कवर कर सकते थे। To us in the twenty century, अगले क्वेश्चन पर अपन चलेंगे, क्वेश्चन नंबर 3 की, देखो ये sorry, cover more than 20 miles in, sorry, in 20 in an hour, एक घंटे में, ठीक है ना। ये, ये क्या ऑप्शन है आपके आगे से आगे, इसी ये क्वेश्चन क्या है, चार, लगभग चार क्वेश्चन लगातार एक पर ही पूछ लिए इसने। क्या पूछा कि in the nineteen century Charles Dickens of English novelist wrote excitedly in a stage coach pulled along by a team of horses that could cover more than 20 miles in an hour, ठीक है। To us in the 20th century, अब ये देखो थर्ड क्वेश्चन आ गया, 20th century man is able to move and to communicate. तो यहां पर अपने पास ऑप्शंस दे दिए हैं क्या कि भी इसमें क्या आएगा, क्या विच आएगा, क्या व्हाट आएगा, क्या व्हेन आएगा। तो अपने को दिमाग में होना चाहिए कि जब टाइम की बात हो रही है, ट्वेंटी सेंचुरी की बात हो रही है कि इन द ट्वेंटी सेंचुरी में जब आदमी क्या करता था, able to move and communicate such rapidly, ठीक है। तो फोर्थ में आ जाओ, तो ऑफ, ओवर, इन, विद। तो इसमें अपने पास, अ, क्या आना चाहिए कि कितनी स्पीड से कम्युनिकेट कर सकता था जब ट्वेंटी सेंचुरी में the speed of stage and coach seems no speed at all. तो उस टाइम तो ये जो कोच और स्टेज की जो स्पीड थी वो कुछ भी नहीं थी, तो कम्युनिकेट कर सकता था, तो इसका मतलब हो जाएगा विद सच रैपिडली, ठीक है ना। तो ये अपने पास चार आंसर आ गए, क्या क्या आ गया, of, in, when and with. Hopes हो कि ये चार क्वेश्चंस आपके सबके सही हुए होंगे। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। होबल, होबल क्या होता है, इधर उधर घूमना फिरना, और इसने पूछा नियरेस्ट क्या है, तो नियरेस्ट स्ट्राइड होता है इधर उधर घूमने फिरने के अर्थ में। नेक्स्ट है स्टॉर्म, तूफान। तूफान का नियरेस्ट वर्ड क्या है, ब्रिज या रेन, बरसात या ड्रीजल, बूंदाबांदी नहीं होता। टाइफून क्या होता है, तूफान होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्ट्रेंजर। स्ट्रेंजर का इसने क्या बोला है कि अपोजिट करो, तो आउटसाइडर भी स्ट्रेंजर होता है, फॉरेनर भी स्ट्रेंजर होता है, वेंडर भी स्ट्रेंजर होता है, जबकि फैमिलियर क्या होता है, जानकारी वाला इंसान। तो कहने का मतलब इसमें फोर्थ आंसर आपका हो जाएगा। अगला इसने क्या बोला कि find out the word which is opposite to the meaning. Opposite to the meaning बताना है। मॉन्स्टर मिस होता है, दैत्य है, विस्ट मिस भी यही होता है, डेविल का अर्थ भी यही होता है, ह्यूज का अर्थ भी दैत्य है, बड़ा होता है। तो यहाँ पर एंजल होता है, एंजल क्या होते हैं, देवदूत। क्वेश्चन नंबर 9 है एक्स्ट्राऑर्डिनरी की स्पेलिंग को आपको पूरा करना था, तो एक्स्ट्राऑर्डिनरी स्पेलिंग गलत है, ये एक्स्ट्राऑर्डिनरी ये हो ही नहीं सकता, एक्स्ट्राऑर्डिनरी नहीं हो सकता, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ये तो स्पेलिंग थी, यानी इसका सफिक्स पूछा गया था कि लास्ट में सफिक्स क्या आएगा, हिंदी बोले तो प्रत्यय क्या होगा।
नेक्स्ट है इमेजिनेशन, यही तो होगा इमेजिनेशन। तो इमेजिनेशन की स्पेलिंग में ये एस आई ओ एन नहीं होता, सी आई ओ एन नहीं होता, जबकि टी आई ओ एन क्या हो जाएगा, एग्जामिनेशन। तो ये आपका हो गया टेंथ का दसवां नंबर जो है आपके क्वेश्चन का आंसर। नेक्स्ट है, एक इसने बोला क्या कि जो आपका ये क्वेश्चन है, ये जो ग्यारह नंबर का जो आपका क्वेश्चन है, इसके अंदर कौन सा जो आंसर बनेगा, आपको सेंटेंस बनाना है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो सब्जेक्ट आता है, तो गांधी, गांधी नेवर, फिर आती है वर्ब, वर्ब क्या दे रखी है, content himself with large political economic solution. ये आपका सेंटेंस है इंडिगो वाले चैप्टर का कि Gandhi never content himself with large political and economic solution. तो ये आपका क्वेश्चन है इलेवन नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर बारह की बात करें, अल्बर्ट आइंस्टीन सब्जेक्ट है आपका helping verb plus verb. Albert Einstein is regarded as the greatest, the superlative degree से पहले द आता है, इसका मतलब लास्ट में जाएगा और ये हो जाएगा Albert Einstein is regarded as the greatest physicist. अब देखो कौन सा है इसमें भाई, डी ए सी बी ए, तो इस थर्ड नंबर जो ऑप्शन है वो आपका करेक्ट ऑप्शन होगा। I saw, I saw M Hamel sitting motionless in chair, यहां पर ब्लैंक है, यानी इन्हीं चेयर अपनी कुर्सी पर वो बैठे हुए थे, मोशनलेस बैठे हुए थे। आपका चैप्टर जो है फर्स्ट द लास्ट लेसन, उसी का ये क्वेश्चन सेंटेंस है। ये क्या है, the Maharaja what he would attend, कि महाराजा ने क्या कसम खाई कि वो क्या, आम, ये द टाइगर किंग वाले चैप्टर से द महाराजा वो he would attend to all other, all other matters only after killing the hundred tiger, की जो सौ टाइगर को मारने के बाद ही वो अन्य जो, अ, मैटर है उनमें पढ़ेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है it started to rain while, यहां पर ब्लैंक है, देखो यहां पर ध्यान से देखो कि it started to rain while we tennis, जब हम टेनिस खेलने ही वाले थे तो क्या हो गई, बरसात शुरू हो गई। तो अगर हम बात करें हमारे फिफ्टी नंबर क्वेश्चन की, तो वी के साथ वॉज तो आ ही नहीं सकता ना था, और ये पास्ट का है तो आर भी नहीं हो सकता। Had played, had plus third form of verb बनेगा नहीं क्योंकि वाइल दे रखा है, तो कहने का मतलब इसमें आ जाएगा was were plus first form plus ING. तो वॉज वर तो वी के साथ वर आएगा, तो वी वर प्लेइंग क्या आ जाएगा, वी वर प्लेइंग। तो कहने का मतलब मेरा सीधा सा ये है आपसे कि इसमें हो जाएगा it started to rain while we were, uh, playing, ठीक है, टेनिस।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 16, I my homework before Hari came to see me. देखो यहाँ पर क्या दे रखा है, बिफोर, और बिफोर का रूल क्या होता है प्यारे बच्चों कि बिफोर से पहले हमेशा had plus third form of verb आती है और बिफोर के बाद सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब आती है। अगर हम इस सेंटेंस को देखें तो यहाँ पर क्या दे रखा है, had plus third form of verb had done, तो ये हो जाएगा I had done my homework before Hari came to see me, ठीक है। तो बात को समझ में आ गई, बिफोर से पहले क्या आता है, अगर ये आ जाता ऑप्शन, ये ब्लैंक आता तो सेकंड फॉर्म आती, बिल्कुल सिंपल सी बात है ये आपकी। अगला क्वेश्चन है I swim across the river when I was young, मैं तैर सकता था जब मैं क्या था, यंग था, ठीक है। तो I swim across the river when I was young, तो इसका आंसर हो जाएगा I could, I could, I could swim across the river when I was young, मैं नदी में तैर सकता था जब मैं क्या था, यंग था, ठीक है। नेक्स्ट है I wish he not play his wireless so loudly. क्या पूछा है इसने, करेक्ट मॉडल भरे, तो I wish, I wish he not play his wireless so loudly. लगता है इस क्वेश्चन में थोड़ा ब्लैंक है ना, I wish, I wish he would not, यहां पर, यहां पर ब्लैंक है भाई, यहां पर ब्लैंक है आपके, जो 18 नंबर क्वेश्चन है यहाँ पे आपके ब्लैंक दिया हुआ है, ठीक है ना। I wish he could not play his wireless so loudly, ठीक है। अगला सेंटेंस है choose a complex sentence. Complex sentence को आपको क्या करना है प्यारे बच्चों, इसमें चूज करना है कि सही, अ, जो कॉम्प्लेक्स सेंटेंस, आपको पता है ना तीन तरह के सेंटेंस होते हैं, there are three type of sentences, simple sentence, compound sentence और कॉम्प्लेक्स सेंटेंस। अगर हम इस सेंटेंस की बात करें, 19 नंबर क्वेश्चन की बात करें, तो आप सेंटेंस पढ़ेंगे पहले, the horse rear and the rider was thrown, इसमें एंड आ गया, तो एंड आ गया मतलब ये कौन सा सेंटेंस है, compound. There was one philosopher who could, who choose to live in a tub, बिल्कुल सोचते हैं इस बारे में। She must weep और विल डाई, तो ये कंजक्शन दे रखा है इसमें भी। God made that country, and दे रखा है इसमें, तो सीधा सा मामला क्या आ गया कि अगर एंड they रखा हो और दे रखा हो एंड they रखा हो तो ये सब के सब कंपाउंड सेंटेंस है। और अगर हम इसकी बात करें तो दो सेंटेंसों को मिलाकर एक सेंटेंस बना हुआ है, ठीक है। चूज ए सिंपल सेंटेंस, आपको इसमें सिंपल सेंटेंस बताना है, एकदम सिंपल सेंटेंस, इसके अंदर कौन सा दे रखा है आपको सिंपल सेंटेंस बताना है। तो सिंपल सेंटेंस देखो यहाँ पर एंड दे रखा है, when they रखा है, एंड दे रखा है, ये तो हो नहीं सकते। Simple sentence, his courage won him honour, subject plus verb plus object. She gave me a farewell present, क्या पूछा इसने, पैसिव वॉइस बनाओ भाई इसका सेंटेंस है she gave me है, तो दो तरीके से बना सकते हो, आपको पता है, या तो ये फेयरवेल प्रेजेंट को आप पहले लाते हो, फेयरवेल प्रेजेंट को पहले लाते हो, या मी को आप पहले लाओगे। अगर आप मी को पहले लाते हो तो आई सेकंड फॉर्म दे रखा है तो क्या आएगा, वॉज या वर, तो I was given, I was given, फिर क्या बच गया, a farewell present, a farewell present किसको, बाय हर, है ना, she change हो जाएगा बाय हर में। तो ये देखो कहाँ है सेंटेंस, तो ये तो हो नहीं सकता, she was given a farewell present by me, me कैसे हो जाएगा, शी तो हर में बदलेगा, a farewell present is given is हो ही नहीं सकता, सेकंड फॉर्म थी, और ये भी नहीं हो सकता, तो यही है आंसर आपका सा-, हाँ, सामने पड़ा है, ए I was given a farewell present by her. Next है the boy is climbing the cliff, the boy is climbing the cliff, जो लड़का है वो चट्टान पर क्या कर रहा है, चढ़ रहा है। तो इसको बना दो, is M R plus I N G दे रखा हो तो क्या हो जाता है, being plus third form of verb हो जाती है कि नहीं हो जाती, बिल्कुल हो जाती है। Is they रखा है तो सेंटेंस वाज और हैज का तो हो ही नहीं सकता ना। अब यहाँ पर आओ तो यहाँ पे बीइंग कौन से सेंटेंस में दे रखा है, यही तो दे रखा है, तो थर्ड आंसर सही हो जाएगा आपका, the cliff is being climb by the boy. I hope so समझ में आ गया होगा। आईएनजी है तो बीइंग आएगा भाई, सीधी सी बात है, ज्यादा टाइम इसीलिए नहीं ले रहा मैं आपका, सिंपल सा फंडा है, सिंपल सिंपल छोटी छोटी चीजें हैं, आप आराम से क्लियर कर सकते हो। He said to me what are you doing, उसने मुझसे कहा कि तुम कर क्या रहे हो भाई। हाँ भाई हम जो कर रहे हैं कर रहे हैं भाई। सैड टू को हम क्या किस बदलेंगे, we change it in asked, ठीक है। और आगे क्या दे रखा है, डब्ल्यू एच वर्ड, तो व्हाट का व्हाट, यू को चेंज करेंगे मी के according, you is here second person and second person change according to object, you is here first person also, first form of, है ना, फर्स्ट फॉर्म है प्रोनाउन की, तो we will take first form of me, that's I, is am are change into was और वर, I was doing. कहां है सेंटेंस आपका बताओ, यही है ना, he asked me what I was doing, तो fourth answer is correct answer. Next है 24, he says I am glad to be here this evening, तो वो कहता है, तो सेज वाला वाक्य है भैया आपका, सीधी सी बात है, तो सेज वाले वाक्य में तो सैड तो हो ही नहीं सकता, है ना, ये सैड भी नहीं हो सकता, तो दो सैड तो ये सीधे सीधे कट गए, प्रेजेंट वाला वाक्य है। अब बात आती है सेज का सेज भी नहीं रहता, ठीक है ना, सेज का सेज भी नहीं रहता, क्या हो जाता है, टोल्ड हो जाता है ना। He told that he was glad to be there evening, 24 जो आपका क्वेश्चन है, ठीक है, 24 नंबर क्वेश्चन, ठीक है ना, तो ये चेंज हो जाएगा ना सेज, और बाकी तो आगे चेंज होना ही होना है। दिस का दैट हो जाएगा, इज एम आर का वॉज वर हो जाएगा, हेयर का देर हो जाएगा, जबकि सेंटेंस में तो उसने हेयर को देर में नहीं बदला, दिस को दैट में नहीं बदला, तो ये तो सीधे सीधे आपको पता चल जाएँगे ना, सेज का सैड हो नहीं सकता, तीन ऑप्शन गलत हैं तो एक आंसर सही होगा। तो इसमें पंक्चुएशन मार्क्स आपको बताने हैं कि सही पंक्चुएशन जो मार्क है वो कौन सा है, सही पंक्चुएशन मार्क वाला सेंटेंस कौन सा है भाई बताओ, इसमें सही पंक्चुएशन मार्क्स किसमें दे रखे हैं? हम्म, He asked the woman, how much should I give you? He asked the woman, how much should I give you? ठीक है, और फिर है अगला, तो इसमें क्वेश्चन मार्क वाला जो है इसमें शायद क्वेश्चन में ऑलरेडी शायद कुछ है, मिस्टेक हुई है। और क्या पूछा था, सही सेंटेंस करेक्ट जो है आपका पंक्चुएशन मार्क जो है, तो अगर हम इसकी बात करें तो क्वेश्चन क्वेश्चन मार्क भी आना ही है आपका, बिल्कुल आएगा। तो यहाँ पर इन्वर्टेड कोमास नहीं दिए हुए हैं, अगर यहाँ पर ये इन्वर्टेड कोमा और क्वेश्चन मार्क देता है तभी अपना आंसर सही हो जाता है। He asked the woman how much should I give you, तो इसका मतलब कि यही है इसका सही आंसर, बट इसमें क्वेश्चन मार्क नहीं है। तो अब वही बात हो गई, पंक्चुएशन मार्क क्वेश्चन मार्क नहीं है तो यहाँ क्वेश्चन मार्क लगा लेना भाई, तो उस हिसाब से थर्ड आंसर सही होता है, ठीक है ना। बाकी कीमत देखते हैं अपन, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट है choose the sentence punctuate correctly, सही कौन सा होगा? It's not my wish sir, यही होगा, इट्स ये होता ही नहीं है, इट्स नॉट, इट्स नॉट नहीं, it's not my wish sir. और इसमें इन्वर्टेड कोमा दे नहीं रखा, ये वैसे ही गलत है, इसमें दे रखा है बट यहाँ पे इट्स में गलती कर रखी है। नेक्स्ट है action speaks louder from louder than from words, ये देखो कंपैरेटिव डिग्री है, लाउडर, लाउड प्लस ई आर और इसके साथ क्या आएगा, देन आएगा, सीधा सा है कंपैरेटिव डिग्री। नेक्स्ट है God good things come to those which wait, ठीक है, तो ये सेंटेंस में ब्लैंक कहाँ गया, वही आपका ब्लैंक थर्ड है, ब्लैंक तो कहाँ है, God good things come to those, यहां पर है भाई ब्लैंक आपका, हु विच हु वेट, जो क्या करते हैं, इंतजार करते हैं, यहां पे ब्लैंक है भाई, ठीक है। नेक्स्ट है, इसमें आपको सही स्पेलिंग बतानी है तो A double S A double S S I N होती है भाई। नेक्स्ट है कमेटी की स्पेलिंग सही कौन सी है, C O double M I double T E double E, ये वाली सेंटेंस स्पेलिंग सही है आपकी। नेक्स्ट है in the first time in human history we see a transcending concern, to नहीं हो सकता, with for in, in the first time. Doctor Sadao become famous not only as a surgeon but also, यहाँ पे बट ऑल्सो है तो नॉट ओनली आएगा, तो not only not only not only, ये रहा थर्ड है आपका सही answer. Since I am out here in the garden the house is empty when I was in, यहाँ पे व्हेन आएगा, ये ब्लैंक है यहाँ पे एंड है ना, तो when I was I go back inside, तो थर्ड इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है ये वो उस चैप्टर में आपके मिस्टर लैम वाले, I if I start a school will you come, कहाँ इफ, ये रहा, अगर तुम स्कूल आओगे क्या, यही है इफ आई स्टार्ट, ये आपके चैप्टर नंबर कौन सा है, लॉस्ट स्प्रिंग वाले में, ठीक है, सेंटेंस है।
He was a beautiful specimen, he was a, ये कौन सा चैप्टर आपका डगलस वाला चैप्टर है, डीप वाटर, उसी में से सेंटेंस लिया है कि वो एक सुंदर शारीरिक नमूना था जिसके मांसपेशियां क्या हुई थी, रिपलिंग मांसपेशियां थी, उठी हुई मांसपेशियां थी। I wonder how many silver spoons, देखो सिल्वर स्पून चांदी के चम्मच मच में नहीं गिने जा सकते, कुछ और ए फ्यू तो हो ही नहीं सकते। हाउ मेनी क्वेश्चन है यहाँ पर, कितने चांदी के चम्मच बचे होंगे। ये आपका चैप्टर कौन सा है, द रेड ट्रैप वाले चैप्टर से ये क्वेश्चन लिया हुआ है। नेक्स्ट है the host cancelled, cancelled the party, यहां पर अंडरलाइन किया है क्या, फैजल वो अंडरलाइन, तो फैजल वो कंसल्ट कैंसल थी ना आपकी, तो कैंसल कॉल्ड बैक नहीं होता, कॉल्ड ऑफ होता है कि पार्टी उन्होंने कैंसिल कर दी मतलब कॉल्ड ऑफ कर दी, फैजल वो है। There was no one to take care of the poor peddler, ठीक है, तो यहां पर इसने अंडरलाइन कहां की होगी भाई, यहां पे to care, to care, to take care पर होगी ना, तो कि वहां पर उस गरीब घुमक्कड़ का कोई केयर करने वाला नहीं था, तो पैडलर में यानी उसकी लुक आफ्टर, उसकी देखभाल करने वाला कोई नहीं था। I hope कि ये आंसर भी आपका सही ही हो। हाँ भाई इसको मिला दो जल्दी से, क्या दिक्कत आ रही है इसके। Group and choose is incorrect, is not correct, इसमें कौन सा करेक्ट नहीं है भाई? हाँ, क्या पी को थ्री से मिलाते हैं, सही है क्या? बिल्कुल, ऑमनियस, इनऑस्पिशियस। क्यू को फोर से मिलाओ, क्यू को फोर से मिलाया, एनएक्जाइज चिंतित होना, वरीड भी चिंतित होना होता है, ठीक है भाई बिल्कुल सही है। आर को वन से मिलाओ, अपॉर्चुनिटी को मिलाते हैं हम प्रॉब्लम से, तो अपॉर्चुनिटी प्रॉब्लम थोड़ी होती है। एस्केप भागना, रन अवे भागना, इसका मतलब R one is the right answer. Next है, फिर इसको मिलाना है हमको, और ये लास्ट क्वेश्चन भी हो गया आपका कि मिस्टीरियस क्या होता है। तो सॉरी पहले पी थ्री मिलाते हैं, पी को थ्री से, मिस्टीरियस सिंपल होता है क्या? क्यू फॉर प्रोटेस्ट ऑब्जेक्शन होता है, बिल्कुल होता है, यहां पे इसको हम काट सकते हैं। आर वन इग्नोर अवॉइड करना, बिल्कुल सही है। S two temporary short term होता है, बिल्कुल सही है। यानी मिस्टीरियस रहस्य कोई सिंपल थोड़ी बात होती है, वो तो कॉम्प्लेक्स बात होती है मिस्टीरियस होना। इसका मतलब कि इसका मतलब क्या हो गया कि पहला ही इसमें आंसर सही हो जाएगा। तो मतलब ये आपके 40 जो क्वेश्चन थे ये आपके पूछे गए थे, और इसमें मैं मान के चलता हूं कि अगर आपने लमसम बीस, पंद्रह, अठारह से बीस क्वेश्चन अगर आपने अच्छे से अटेम्प्ट किए हैं तो बिल्कुल आप दौड़ में हैं, और आराम से इसमें कोई भी स्टूडेंट 15 से 20 क्वेश्चन आराम से कर सकता है, कोई बड़ी बात नहीं थी इनमें, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस बुक के थे। अगर चैप्टर अच्छे से गो थ्रू किए जाए तो आराम से आ, इनको किया जा सकता था। हाँ, मॉडरेट अगर हम कुछ बात करें कुछ क्वेश्चंस की, आ, कुछ थोड़ा सा डिफिकल्टी लेवल के कुछ क्वेश्चन जो वर्ड सिमिलर या इस तरह के आए हैं, वहां पर स्टूडेंट को दिक्कत हो सकती थी, यानी कोई यानी लगभग ये मान के चलता हूँ कि आठ से दस क्वेश्चन ये इस इंग्लिश के पेपर का कंपटीशन डिसाइड कर देंगे आपका। ठीक है डियर्स, तो आई होप कि सारी बातें अपन ने कर ली हैं, और ना कोई एक दो क्वेश्चन अगर हो सकता है कि यहाँ जैसे मैं देख रहा था वो पंक्चुएशन मार्क वाले क्वेश्चन में क्या पंक्चुएशन मार्क सही जब लगे ही नहीं थे, तो हो सकता है वो टाइपिंग मिस्टेक होगी, बाकी की मैं भी मैं देख लूंगा। तो कहने का मतलब कि मेरी तरफ से बात मैंने कंप्लीट कर दी है और होप करता हूँ कि अच्छे से एग्जाम आपको हुआ और आप दौड़ में रहें और सिलेक्शन लें जल्दी से जल्दी। Thank you sir so much आपको और Best विशेज़।